अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। वीडियो का टॉपिक आप ऑलरेडी देख चुके हैं। जैसे ही सर्दियाँ आती हैं हम देखते हैं कि तकरीबन हर घर में विक्स मौजूद होती है। अगर किसी को नज़ला हो रहा है, ज़ुकाम हो रहा है या हल्की सी खांसी भी हो रही है तो वो विक्स का इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। सबसे पहले आपने इस चीज़ को समझना है कि विक्स की दो किस्में हैं, विक्स बेबी रब जो कि सिर्फ़ और सिर्फ बच्चों के लिए है और विक्स वेपोरब जिस पर आज हम डिस्कशन करने वाले हैं वो बड़ों के लिए है। अब अगर हम देखें कि विक्स वेपोरब किस चीज़ से मिलकर बनी है, इसके क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, तो इसके अंदर सबसे पहले मेंथोल है, फिर यूकलिप्टस ऑयल है, टर्पेंटाइल ऑयल है और साथ ही साथ पेट्रोलेटम है। ये चीज़ देखने में आई है कि अगर किसी को नज़ला हो गया है, ज़ुकाम हो गया है, बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि नज़ला तंग कर रहा होता है और खांसी बहुत ज़्यादा होती है जिसकी वजह से नींद नहीं आती, तो लोग विक्स का इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। आपने इस चीज़ को समझना है कि विक्स कभी भी किसी भी बीमारी का हल नहीं है। विक्स का काम सिर्फ़ और सिर्फ इतना है कि आपको वक्ती तौर पर इसने रिलीफ देना है, सुकून देना है। इसने इस तरह से काम करना है कि आपको नज़ला है या ज़ुकाम है या जो भी मसला है उसके इलामात को वक्ती तौर पर कम कर देना है। अगर आप ये समझते हैं कि विक्स किसी बीमारी का हल है तो ऐसा नहीं है, इसका काम सिर्फ़ और सिर्फ आपके इलामात को कम करना है। दूसरी चीज़ आपने जो मेक श्योर करनी है वो ये है कि अगर आपके घर में विक्स वेपोरब है, आपने उसका इस्तेमाल अपने दो साल से कम उम्र के बच्चे पर नहीं करना। उसकी वजह यह है कि विक्स वेपोरब के अंदर कैम्फर होता है जो कि न्यूरोटॉक्सिन है। अब न्यूरोटॉक्सिन का काम ये होता है कि ये आपके दिमाग को या आपके बच्चे के दिमाग को किसी भी तरह मुतासर कर सकता है। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि अगर आप विक्स वेपोरब इस्तेमाल कर रहे हैं तो इससे आपके बच्चे को मिर्गी का दौरे आ सकते हैं, उसे झटके लग सकते हैं। इसलिए आपने इसको अपने बच्चे पर जिसकी उम्र दो साल से कम है इस्तेमाल नहीं करना। फिर हम देखते हैं कि मेडिकल स्टोर्स में हमें बड़े इजीली विक्स इनहेलर्स मिल जाते हैं। अब विक्स इनहेलर्स का काम भी यही है कि वो वक्ती तौर पर आपकी इलामात को कम करता है। आपने विक्स इनहेलर्स का इस्तेमाल भी अपने बच्चे पर अगर उसकी उम्र छः साल से कम है नहीं करना। ये चीज़ देखने में आई है कि जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती हैं बाज़ लोग विक्स की एक बोतल ले लेते हैं और पूरे पूरी सर्दियाँ इस्तेमाल करते हैं, चाहे उन्हें मसला है या नहीं है। और बाज़ लोग इतनी एहतियात करते हैं कि उन्हें नज़ला या ज़ुकाम ना हो कि वो शुरू से ही लगाना शुरू कर देते हैं कि सिरे से नज़ला ज़ुकाम हो ही ना। ये चीज़ आपने नहीं करनी, क्योंकि अगर आप विक्स रेगुलरली इस्तेमाल कर रहे हैं, सात दिनों से ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो बहुत चांस है कि आपको एक्सोजीनस नमूनिया हो जाएगा, क्योंकि विक्स वेपोरब के अंदर पेट्रोलेटम है। इससे ये चीज़ पता चलती है कि विक्स वेपोरब को सात दिन से ज़्यादा मुसलसल इस्तेमाल नहीं करना। और अगर आप विक्स इनहेलर्स इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको भी दिन में सिर्फ़ और सिर्फ तीन दफ़ा ही इस्तेमाल करना है, तीन से ज़्यादा दफ़ा इस्तेमाल नहीं करना। अब वो माएँ जो अपने बच्चों पर विक्स का इस्तेमाल करती हैं, आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि आपके बच्चे के हाथ विक्स की बोतल ना लगे। उसकी वजह यह है कि अगर आपका बच्चा खुदा न खास्ता किसी भी तरह से विक्स को खा लेता है और अगर आपके बच्चे का वज़न फ़र्ज़ करें पाँच किलो है और उसने डेढ़ सौ ग्राम विक्स खा ली है, तो अगर आप उसे टाइम पर डॉक्टर के पास नहीं लेकर जाती तो आपके बच्चे को खुदा न खास्ता इस सूरत में डेथ भी हो सकती है। इसलिए प्लीज़ अपने बच्चे से विक्स की बोतल को दूर रखें। अब अगर हम बात कर लें कि हम विक्स वेपोरब को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि विक्स वेपोरब को आपने कभी भी अपने फेस पर, अपने चेहरे पर इस्तेमाल नहीं करना। अपनी आंखों के करीब, अपने नाक के ऊपर कहीं भी फेस पर इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि इसके अंदर न्यूरोटॉक्सिन होता है जो कि आपके दिमाग को मुतासिर कर सकता है। इसलिए बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि अगर आप अपने फेस पर लगाते हैं तो इसकी बहुत ही ज़्यादा मिकदार आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगी, जज्ब हो जाएगी। अगर आपने इसका इस्तेमाल करना है तो आप चेस्ट पर करें, अपने सीने पर करें और उस जगह पर करें जहाँ पर आपको दर्द हो रही है, लेकिन आपने इसका इस्तेमाल कभी भी अपने फेस पर नहीं करना। साथ ही साथ अगर आपके जिस्म पर, आपकी बॉडी पर किसी तरह का कट लग गया है, कोई खुला ज़ख़म है, उस पर भी आपने विक्स का इस्तेमाल नहीं करना। मुख्तसर यही है कि विक्स वेपोरब सिर्फ़ और सिर्फ बड़ों के लिए है। आपने इसको रेगुलरली इस्तेमाल नहीं करना, इसको फेस पर इस्तेमाल नहीं करना और अपने बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। उम्मीद करती हूँ आज आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।